नए साल की शुरुआत में भारत के हर नागरिक के लिए एक अच्छी खबर आई। Drug controller general of India DCGI के संचालक श्री वीजी सोमानी जी ने कोविशील्ड वैक्सीन और भारत बायोटेक के तत्कालीन उपयोग के लिए मंजूरी दे दी है और विशेषज्ञ समिति द्वारा भी इन्हें मंजूर किया गया है। वैक्सीन लगने पर शरीर में रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ती है, साथ ही शरीर को रोगों से लड़ने के लिए तैयार करती है। वैक्सीन लगाने के बाद काफी लोगों के शरीर में हल्का प्रभाव होता है, जैसे कि चक्कर आना, सिर दर्द होना, जोड़ों में दर्द या हल्का बुखार आना। पर यह प्रभाव एक या दो दिन से ज्यादा असर नहीं करता। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री श्री उद्धव ठाकरे जी ने भी कहा है कि वैक्सीन लेना सुरक्षित है और लोगों को भी वैक्सीन लेने के लिए अपील की है। कोरोना से लड़ने और संक्रमण को रोकने के लिए शरीर की रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाना काफी आवश्यक है और ये वैक्सीन लगाने से होगा। वैक्सीनेशन कोरोना संक्रमण के जोखिमों को घटाता है और वैक्सीन के दो डोज लेना अनिवार्य है। तो आप कब जा रहे हैं वैक्सीन लगाने? जल्द ही लगाएं और सुरक्षित रहिए। अपना ख्याल रखें। Sukhant Antim Sanskar 24/7 उपलब्ध। संपर्क करें 8655808080 या तो 8655808085 पर। मुंबई, ठाणे, नवी मुंबई। जनहित में जारी।